Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की एसएसटी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए class 10th की सामाजिक विज्ञान में Geography का चैप्टर नंबर 5 और इसका नाम है खनिज तथा ऊर्जा संसाधन। आज हम पढ़ने वाले हैं इसका सेकंड टॉपिक जिसका नाम है खनिजों की उपलब्धता। जी हाँ, इसके पहले हम इस चैप्टर का पहला टॉपिक जान चुके हैं, चैप्टर का पाठ परिचय यानी कि चैप्टर का इंट्रोडक्शन भी जान चुके हैं। अगर वो दोनों वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो जल्दी से जाइए और बाकी के वीडियोस भी देख लीजिए। तो आज के सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आज के इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक के सारे courses free of cost, high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ MP board, UP board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेज हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ आपको एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। यानी कि किसी भी कोर्स को पढ़ने के लिए आपको किसी भी तरीके की फीस देने की जरूरत नहीं है, किसी भी प्रकार के पेड सब्सक्रिप्शन की जरूरत नहीं है। ऑलराइट, अगर आपको ई बुक्स और नोट्स की आवश्यकता भी है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, वहां जाइए, क्लिक कीजिए और सारी जानकारी प्राप्त कर लीजिए। तो आज के सेशन को शुरू करते हैं आपके लाइक और शेयर के साथ। तो जानते हैं खनिजों की उपलब्धता, आखिर ये खनिज कहाँ पाए जाते हैं, हमें कहाँ से अलग-अलग प्रकार के खनिज अलग-अलग उपयोग के लिए प्राप्त होते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सेशन खनिजों की उपलब्धता, और जानते हैं इस क्यूरियोसिटी को कि आखिर ये खनिज होते कहाँ हैं, जिन खनिजों का उपयोग आप रोज कर रहे हो। आपके घर में लोहे का सामान होगा, ठीक है, स्टील के बर्तन होंगे, पीतल के बर्तन होंगे, कांसे के बर्तन हो सकते हैं, तांबे के बर्तन हो सकते हैं, तांबे की दूसरी चीजें हो सकती हैं। बिजली के जो तार होते हैं उनमें तांबे का प्रयोग किया जाता है। आपके यहाँ सोने चांदी के जो हैं आभूषण होंगे, काफी सारी चीजें होंगी। यानी कि हर एक घर में कोई ना कोई प्रकार का खनिज तो पाया ही जाता है। तो क्या कभी आपने ये सोचा है कि ये खनिज आखिर आया कहाँ से? जब आप देखते हैं कि लोहे की टेबल है तो आपके मन में ख्याल नहीं आता कि भाई ये लोहा कहाँ आया होगा, सबसे पहले कहाँ मिला होगा, कहाँ से आया होगा। तो एक बात तो मैं आपको बता ही चुकी हूं कि जितने भी संसाधन हैं, खनिज संसाधन हैं, वो सभी प्राकृतिक संसाधन हैं, नेचुरल रिसोर्स हैं, सभी के सभी प्रकृति के अंदर से ही मिलते हैं, प्रकृति में ही पाए जाते हैं। ठीक है, अब ये लोहा, तांबा, सोना, चांदी, हीरा, ये सब कहाँ मिलते हैं? तो सबके सब आपको जमीन में मिलने वाले हैं।
क्या इनकी खेती करी जाती है? बिल्कुल नहीं करी जाती। तो ये कहाँ होते हैं? मैंने बोला जमीन में होते हैं, यानी कि हवा में तो होते नहीं है, ठीक है। बा, बादल से जो है गिरते तो नहीं होंगे, बादल बारिश से जो है सिर्फ पानी की ही बारिश होती है। क्लियर हो रही है बात? यानी कि जमीन में होते हैं, अब उगते नहीं है तो जमीन के ऊपर भी नहीं होते, यानी कि कहाँ होंगे? जमीन के अंदर होंगे। सारे कहाँ हैं? भूमिगत हैं, भूमिगत संसाधन है, भूमिगत प्राकृतिक संसाधन है ये। चलिए तो जाने आप, देखें तो सामान्यतया खनिज अयस्कों में पाए जाते हैं। अब आप कहेंगे कि आखिर ये अयस्क क्या होते हैं, बताओ भाई अयस्क क्या होते हैं? तो यहाँ पर ध्यान से सुनना है अब आपको, ठीक है, बहुत ध्यान से सुन, सुनना है एक एक बात को। तो पहली बात यहाँ पर कहेगी कि किसी भी खनिज में अन्य अवयवों या तत्वों के मिश्रण या संचयन अयस्क कहलाता है। अब जैसे कोई भी खनिज है, ठीक है, हम बात कर लें जैसे सोना यानी कि गोल्ड, ठीक, जब हम सोना या गोल्ड की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या बात कही गई है कि किसी भी खनिज में अन्य अवयवों या तत्वों के मिश्रण या संचयन अयस्क कहलाता है। तो क्या सोना एकदम ऐसे जमीन में दबा हुआ था और उसको ऐसे सीधा निकाल लिया? प्राकृतिक रूप से सीधा ऐसा दबा हुआ था, थोड़ी सी हमने खुदाई करी और लो ये आ गया सोना, ये आ गई चांदी, ये आ गया हीरा, ये आ गया लोहा, तांबा, कुछ भी सीधे हो जाते नहीं, सीधे नहीं मिल जाते हैं। इनमें काफी सारी चीजें मिली होती है, काफी सारी हम इसको कह सकें कि अशुद्धि मिली होती है, ठीक है। तो काफी सारे अन्य अवयव या तत्व यानी कि एलिमेंट इनमें मिले होते हैं, ठीक है। काफी सारी चीजें इकट्ठी होती हैं, जब उन चीजों को बाहर किया जाता है, शोधन किया जाता है, तो उससे एक नया खनिज निकल के आता है। ऑलराइट, अब ये खनिज मिलते कैसे हैं ये तो पता हो गया कि अयस्कों में पाए जाते हैं, ठीक है। उन अयस्कों को जब अलग किया जाता है, यानी कि जब काफी सारे एलिमेंट्स उसमें मौजूद होते हैं, उन सबको अलग किया जाता है, तब आपको एक मिनरल प्राप्त होता है, एक खनिज प्राप्त होता है। अब ये खनिज बेसिकली कहाँ पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं चट्टाने। यहाँ लिखा है कि शैल समूहों में पाए जाते हैं। शैल समूहों से क्या मतलब होता है? शैल समूह यानी कि चट्टान, अलग-अलग प्रकार की चट्टान, अलग-अलग प्रकार की चट्टान। चट्टानें भी क्या अलग-अलग प्रकार की होती हैं? बिल्कुल होती हैं, जैसे कि आग्नेय चट्टान, कायांतरित चट्टान, अवसादी चट्टान। अब ये चट्टानें क्या होती हैं? एक के बाद एक नई चीज निकल के आ रही है, बिल्कुल आ रही है निकल के चीज, ठीक है, नई नई चीजें आ रही है, नई नई चीजें आपको सीखनी है, लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है ये सब चीजें, क्योंकि ये सारी चीजें कहीं दूसरी जगह नहीं पाई जाती, आपकी पृथ्वी में ही पाई जाती हैं और सब कुछ दिखाई देती हैं। इमेजिनरी दुनिया में नहीं पाई जाती, काल्पनिक दुनिया में नहीं पाई जाती, किसी डिजिटल दुनिया में नहीं पाई जाती, ठीक है। जैसे कि आपने मोबाइल खोला, मोबाइल में काफी सारे एप्लीकेशन हैं, लेकिन ये एप्लीकेशन कैसे वर्क करते हैं, इसको बनाया क्या, इसके पीछे एल्गोरिदम क्या है, क्या कोडिंग है, क्या प्रोग्रामिंग है, ठीक है, वो आपको नहीं दिखाई देती, बस चलाने में मजा आता है। लेकिन वो क्या है सब, वो इमेजिनरी दुनिया है, काल्पनिक दुनिया है, ठीक है। चुटकी बजाते ही पैसे एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो गए, कैसे हो गए, ठीक है, वो सब इमेजिनरी काम चल रहा है, वर्चुअल चल रहा है, ठीक है। लेकिन ये सारी चीजें आपको प्रत्यक्ष दिखाई देती हैं, प्राकृतिक चीजें हैं, मानव निर्मित चीजें नहीं है। तो खनिज जो है अलग-अलग शैल समूह यानी कि अलग-अलग चट्टानों में पाए जाते हैं, जैसे कि आग्नेय चट्टान, कायांतरित चट्टान। अब आग्नेय चट्टान, कायांतरित चट्टान या अवसादी चट्टान किसे कहते हैं? आग्नेय चट्टान को समझते हैं सबसे पहले। आग्नेय चट्टान, आग्नेय चट्टान से आपको क्या दिखाई देता है, क्या समझ में आता है, शब्द से क्या समझ में आता है? आग्नेय शब्दों को समझना है। आग्नेय, आग्नेय यानी कि अग्नि, अग्नि, अग्नि यानी कि गरम, ठीक है। अब आग्नेय चट्टानों का निर्माण कैसे होता है? तो लावा या मैग्मा के बारे में तो आपने सुना होगा। जब ज्वालामुखी फूटता है तो उससे काफी सारी मात्रा में मैग्मा निकलता है, एक तरल पदार्थ, काले रंग का तरल पदार्थ निकलता है जिसे लावा या मैग्मा कहते हैं। तो उसी के जमा होने से जब वो लावा या मैग्मा निकलता है और जब वो ठंडा हो जाता है तो एक चट्टान का रूप धारण कर लेता है। जब वो गर्म रहता है तब लिक्विड रहता है, तरल रहता है, लेकिन जब वो ठंडा हो जाता है तो जम जाता है और उसी के जमने के परिणाम स्वरूप आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है, ठीक है। फिर अवसादी चट्टानें क्या होती हैं या और कायांतरित चट्टानें क्या होती हैं? तो कायांतरित चट्टानों की जब हम बात करें तो आग्नेय और अवसादी चट्टानों के टूटने फूटने से किन चट्टानों का निर्माण होता है? कायांतरित। कायांतरित जिनकी काया ही पलट रही है, ठीक है, यानी कि एक दूसरी काया में ये परिवर्तित हो रही हैं, तो उनको क्या कहा? कायांतरित चट्टानें। अवसादी चट्टानें क्या होती हैं? तो विभिन्न प्रकार की चट्टानों के टूटने फूटने से, यानी कि विभिन्न प्रकार की चट्टानों के अपक्षय अपरदन के फलस्वरूप मिल करके, ठीक है, काफी सारी चट्टानों के टूटने फूटने के फलस्वरूप जब वो मिल जाती हैं, वो पदार्थ मिल जाते हैं, तो उनसे अवसादी चट्टानों का निर्माण होता है। अवसाद, अवसाद यानी कि क्या कहते हैं अपन, एक तरीके का कचरा कहा जाए, अगर सरल भाषा में कहा जाए तो अवसाद को आप क्या कहेंगे? कचरा, ठीक है। तो जब काफी सारी चीजें आपस में मिल जाती हैं, यानी कि काफी सारी चट्टानों के टूटने फूटने अपक्षय अपरदन के फलस्वरूप जब एक नई चट्टान का जन्म होता है तो उसे कहा जाता है अवसादी चट्टान। अब इन्हीं आग्नेय और अवसादी चट्टानों के जब ये चट्टानें दूसरे रूप में परिवर्तित हो जाती हैं तो उसको कायांतरित चट्टान कहा जाता है। तो आग्नेय तथा कायांतरित चट्टानों में खनिज जो है, अब सुनना कहाँ पाए जाते हैं? दरारों, जोड़ों, भ्रंशों व विदरों में मिलते हैं। जी हाँ, जो चट्टानों की दरार होती है या विभिन्न चट्टानों के जो जोड़ होते हैं उनके भ्रंश में, उनके बीच में, ठीक है, चट, ये जो खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, छोटे जमाव शिराओं के रूप में और वृहत जमाव परत के रूप में पाए जाते हैं। जैसे कि मान लो ये कोई एक चट्टान है, ठीक है, चट्टानें ऐसी ही होती हैं, बड़ी बड़ी, गोल, आड़ी, टेढ़ी, कुछ इस प्रकार की ही होती हैं। ठीक है, ये क्या हो गई, ये हो गई आपकी अलग-अलग चट्टानें। अब हमसे क्या कहा गया है, इन चट्टानों की दरारों में, ये क्या यहाँ से दरार बन सकती है इसकी? बिल्कुल बन सकती है। चट्टानों के बीच में जो दरार है या इन चट्टानों के बीच में जो इस तरीके की दरार है, इनमें पाए जा सकते हैं। यहाँ से जो भ्रंश हो रहा है यहाँ पाए जा सकते हैं। ठीक है, क्या खनिज पाए जाते हैं छोटे जमाव शिराओं के रूप में, यानी कि पतले पतले शिराओं के रूप में भी पाए जा सकते हैं। जैसे कि ये मान लो ये दरार है, ये क्या है, दरार है, तो ये बिल्कुल पतली सी दरार है, तो इस दरार में भी एक पतली शिरा के रूप में, एक पतली सी रेखा के रूप में भी खनिज पाए जा सकते हैं और बड़ी से बड़ी परत के रूप में भी खनिज पाए जाते हैं। क्लियर है बात? जैसे कि खनिजों के कुछ उदाहरण दिए हैं, जस्ता, तांबा, जिंक, सीसा आदि। सीसा यानी कि लेड। ठीक, फिर क्या है, अनेक खनिज अवसादी चट्टानों के अनेक खनिज संस्तरों में भी पाए जाते हैं। कुछ खनिज ऐसे होते हैं जो अवसादी चट्टानों के खनिज संस्तरों में भी पाए जाते हैं। ठीक है, जैसे कि कोयला, जिप्सम, पोटाश, नमक आदि। यानी कि अलग-अलग प्रकार की चट्टानों में अलग-अलग प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। जैसे हम बात करते हैं आग्नेय कायंत्र चट्टानों में जस्ता, तांबा, जिंक, सीसा आदि प्रकार के आपको खनिज मिलेंगे। फिर हम बात करें अवसादी चट्टानों की, तो अवसादी चट्टानों में कौन-कौन से खनिज पाए जा सकते हैं? कोयला, जिप्सम, पोटाश, नमक। जी हाँ, नमक जो है एक प्रकार का खनिज है। ठीक है, नमक जो है समुंदर के किनारे तो बनता है, यानी कि समुंदर के पानी से तो बनता है, साथ ही साथ नमक जो है चट्टानों के रूप में भी पाया जाता है। जैसे जो आप, आ, सेंधा नमक खाते हो, सेंधा नमक जो आप फास्ट में खाते हो, फास्ट में क्यों खाते हो, व्रत में क्यों खाते हो, व्रत उपवास में क्यों खाते हो? क्योंकि वो नमक का सबसे शुद्धतम रूप होता है सेंधा नमक। क्यों? क्योंकि वो चट्टानों के रूप में पाया जाता है, एकदम प्राकृतिक नमक होता है, वो बनाया नहीं जाता। क्लियर है? तो नमक किस प्रकार का खनिज है? पहली बात तो यह कि नमक एक खनिज है और अवसादी चट्टानों में पाया जाता है। आपसे सवाल पूछा जाए कि कोयला, जिप्सम, पोटाश या नमक जो है किस प्रकार की चट्टानों में पाया जाता है, तो आप बता देंगे कि ये अवसादी चट्टानों में पाया जाता है। ऑलराइट, इतनी बात क्लियर। अब क्या है, हम्म, धरातलीय चट्टानों की भी बात आती है, तो धरातलीय चट्टानों के अपघटन से भी खनिजों का निर्माण होता है।
ठीक है, धरातलीय चट्टानों के टूटने फूटने से भी खनिजों का निर्माण होता है। चट्टानों के घुलनशील तत्वों के अपरदन के पश्चात अयस्क, अयस्क वाली अवशिष्ट चट्टानें रह जाती हैं, जैसे कि बॉक्साइट। बॉक्साइट कहाँ से मिलेगा आपको? धरातलीय चट्टानों से मिलेगा। ठीक है, फिर पहाड़ियों के आधार, जो पहाड़ है, कोई भी पहाड़ है, मान लो एक्स वाई जेड कोई भी पहाड़ है, उसका जो आधार तल होता है, ठीक है, तो पहाड़ियों के आधार तथा घाटी तल की रेत में, जो पहाड़ियों के आधार या घाटी तल में जो रेत पाई जा रही है, उस रेत में जलोढ़ जमाव, जलोढ़ जमाव यानी कि जलोढ़ मिट्टी का जो जमाव होता है, उस रूप में भी कुछ खनिज पाए जाते हैं। जी हाँ, कैसे पाए जाते हैं? जलोढ़ के जमाव के रूप में भी, जहां पहाड़ी तलों का आधार है, ठीक है, या घाटी तल है, कोई घाटी है, उसका जो निचला एरिया है, तल है, तो वहां की रेत में जलोढ़ मिट्टी के जमाव के रूप में भी कुछ खनिज पाए जाते हैं। और ये निक्षेप या ये जमाव किस रूप में जाने जाते हैं? प्लेसर निक्षेप के रूप में जाने जाते हैं। अब अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि आखिर ये प्लेसर निक्षेप क्या होता है, यहां से एक नई परिभाषा जनरेट हो रही है, तो हम लिख देंगे कि पहाड़ियों के आधार तथा घाटी तल की रेत में जलोढ़ मिट्टी के रूप में कुछ खनिज पाए जाते हैं, जलोढ़ मिट्टी के जमाव के रूप में कुछ खनिज पाए जाते हैं। ये निक्षेप प्लेसर निक्षेप के नाम से जाने जाते हैं, जैसे सोना, चांदी, टिन व प्लेटिनम। क्या क्या है? सोना, चांदी, टिन व प्लेटिनम। ये कहाँ मिलेंगे आपको? प्लेसर निक्षेप के रूप में मिलेंगे, पहाड़ियों के आधार या घाटी तल की रेत में जलोढ़ मिट्टी के जमाव के रूप में पाए जाते हैं ये कीमती खनिज। ऑलराइट, तो हम क्या देख रहे हैं? खनिजों की उपलब्धता, कहाँ खनिज पाए जाते हैं? खनिज प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं, लेकिन कहाँ पाए जाते हैं? ठीक है, मैंने आपको काफी सारी चीजें बताई, जमीन के ऊपर आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है, हवा में नहीं मिलेंगे, बादलों से बारिश नहीं होगी, हीरा मोती जवाहरात की बारिश हो रही हो। क्लियर है बात? सब कुछ क्लियर हो रहा है? कहाँ पाए जाते हैं सारे खनिज जो हैं आपको चट्टानों के रूप में दिखेंगे, विभिन्न प्रकार की चट्टानों में पाए जाएंगे या भूमिगत रूप से मिलेंगे, जमीन के अंदर से आपको मिलेंगे। ऑलराइट, यहां तक कोई डाउट? खनिजों की उपलब्धता, ठीक। और आज का ये सेशन यहीं पर खत्म होता है। आज हमने जाना कि खनिज किस रूप में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, कहाँ से खनिज प्राप्त किए जाते हैं। ऑलराइट, चलिए तो अब चलते हैं और मिलते हैं जल्दी ही अगले सेशन में। अगले सेशन में हम जानेंगे इसका नेक्स्ट टॉपिक और उसमें एक नए टॉपिक के साथ नई जानकारी को जानेंगे। जल्दी से नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही Next Video अपलोड होता है आप तक तुरंत उसकी इंफॉर्मेशन पहुंच जाए और आप उसे तुरंत ज्वाइन कर पाए।
तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दी गई है, वहां से आप सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। काफी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं हमारे पास, जैसे कि इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में है। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board के सिलेबस को कर, करवाया जाता है और एनसीईआरटी से कंप्लीट कराया जाता है। ये है हमारे टॉप कोर्सेस। और स्पेशल कोर्सेस में स्पेशल कोर्सेस हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतनी सारी चीजें आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराई जाती हैं। यानी कि हमसे पढ़ने के लिए आपको किसी भी तरीके की फीस सबमिट करने की जरूरत नहीं है, किसी भी प्रकार के पेड सब्सक्रिप्शन की जरूरत नहीं है। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.